हेलो फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं सेकंड पेपर का last unit, unit number seven. Unit का नाम है शिक्षक एवं अनुसंधान और ये यूनिट बारह नंबर का है और इसमें कुछ विधियों के बारे में बात करी गई है, साथ में बात करी गई अनुसंधान के बारे में और क्रिया अनुसंधान के बारे में। तीन चार महत्वपूर्ण टॉपिक्स हैं जिनको लेकर के हम इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। कंप्लीट डिटेल में डिस्कशन करेंगे महत्वपूर्ण बिंदुओं को लेकर के, जिनसे आप बारह नंबर हासिल कर पाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है अनुसंधान से आशय क्या है। अनुसंधान के बारे में डिस्कस करते हैं। अनुसंधान या शोध उस प्रक्रिया को इंगित करता है जिसके द्वारा अनेक प्रकार के तथ्यों का संकलन किया जाता है और जिसके विश्लेषण के द्वारा व्यापक निष्कर्ष निकाले जाते हैं। इसके लिए प्रश्न जांच, गहन निरीक्षण, योजनाबद्ध अध्ययन और तत्परता युक्त स्वदेशी सामान्यीकरण करने की प्रक्रियाएं सन्निहित होती है। उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए समस्या का विशिष्टीकरण होना अनिवार्य होता है। अतः हम कह सकते हैं कि अनुसंधान किसी क्षेत्र विशेष से संबंधित समस्या का सर्वांगीण विश्लेषण होता है। इस तरह से एक लाइन में आप डिफाइन कर सकते हो। बट अगर परिभाषा पूछी जाती है, दो नंबर का प्रश्न आता है, तीन नंबर का प्रश्न आता है, तो फिर थोड़ी सी कुछ लाइनें और लिखनी होती है, इसलिए कुछ बिंदु आपको मैंने यहाँ पर बता दिए हैं। इसके बाद में आप बात करते हैं अनुसंधान के अंतर्गत प्राय तीन कार्य आते हैं। तीन कार्य कौन कौन से हैं देखिए। पहला कार्य है किसी नए सत्य की खोज करना। दूसरा कार्य है पुराने स्थापित सत्यों की पुनः खोज करके उनका सत्यापन करना। तीसरा कार्य है तत्वों में निहित नए संबंधों को स्पष्ट करना। इस तरह से तीन कार्य आपको ध्यान रखने हैं। और निष्कर्षतः अनुसंधान नवीन ज्ञान प्राप्त करने के लिए व्यवस्थित प्रयास है जिसके फलस्वरूप प्रत्यय से संबंधित प्रवृत्तियों के पारस्परिक संबंधों का स्पष्टीकरण होता है। अतः अनुसंधान नए प्रश्नों को जन्म देता है या पुराने प्रश्नों को पुनः निर्मित करता है। इस तरह से ध्यान रखना है। और अनुसंधान के प्रकार का अगर प्रश्न आता है तो पहला प्रकार है मूलभूत या शुद्ध अनुसंधान, दूसरा प्रकार है व्यवध अध्ययन अनुसंधान। तो दो प्रकार आपको ध्यान रखने हैं। आइए अब इनके बारे में कुछ बिंदु जान लेते हैं दोनों प्रकारों के बारे में। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं मूलभूत अनुसंधान के बारे में। इसमें देखिए, जिन अनुसंधानों के द्वारा वैज्ञानिक विषयों का प्रतिपादन हो वे सभी अनुसंधान इस वर्ग में आते हैं। शुद्ध अनुसंधान से अनुसंधानकर्ता खोजकर्ता पद्धतियों को अपने निष्कर्षों से संबंधित करता है। इसमें तथ्यों के एकीकरण पर बल दिया जाता है, व्यवहारिक पक्ष पर नहीं। तथ्य अगर रहेंगे तभी बात बनेगी। इसके बाद में दूसरा है व्यवदत्त अध्ययन। इसमें देखिए, इस वर्ग में वे अनुसंधान आते हैं, वे खोज आती हैं जिनमें समस्याओं से संबंधित होते हैं, जिनका हल निकलना आवश्यक होता है। इसमें तीन बिंदु हैं। पहला है ऐतिहासिक अनुसंधान, दूसरा है वर्णनात्मक अनुसंधान और तीसरा है प्रयोगात्मक अनुसंधान। इस तरह से आपको अनुसंधान के बारे में महत्वपूर्ण बिंदु ध्यान रखने हैं। और अब हम बात करते हैं क्रिया अनुसंधान के बारे में। क्रिया अनुसंधान की परिभाषा के तौर पर देखिए, क्रिया अनुसंधान शब्द क्रिया और अनुसंधान शब्दों का योग है। इसका अर्थ क्या है? कार्य करते हुए अनुसंधान करना। जब शिक्षकगण अपनी शिक्षण प्रक्रिया, संस्था प्रधान अपनी संस्था के प्रशासनिक, शैक्षिक एवं सह शैक्षिक प्रवृत्तियों, शिक्षा अधिकारी, जिला शिक्षा अधिकारी, शिक्षा उपनिदेशक आदि पर्यवेक्षण और प्रशासन संबंधित कार्य स्थितियों में विविध तरीके से उपयुक्त परिवर्तन व संशोधन करने की दृष्टि से समस्याओं का वस्तुनिष्ठ।
विश्लेषण करते हैं, उनके निराकरण में प्रयोगात्मक उपाय खोजते हैं, इन उपायों को निरपेक्ष भाव से जांचते हैं, तो वो क्रिया अनुसंधान के अंतर्गत आता है। और इसके बाद में अब हम बात करते हैं क्रिया अनुसंधान के लक्षणों के बारे में। पहला बिंदु देखिए, क्रिया अनुसंधान शिक्षा के वास्तविक क्षेत्र में कार्य करते हुए करते हैं। दूसरा बिंदु है, इसमें निष्कर्ष की तात्कालिक प्रयुक्ति का ध्यान केंद्रित करता है, न कि किसी सिद्धांत पर। तीसरा लक्षण है, इसमें वास्तविक अनुभूत समस्या पर आग्रह करता है जो यहीं अभी और विशेष परिस्थिति में विद्यमान हो। चौथा लक्षण है, इसका उद्देश्य विद्यालय पद्धति में विज्ञान सम्मत सुधार लाना तथा सुधार लाने वालों का भी सुधार करना है। पांचवा लक्षण है, क्रिया अनुसंधान के लिए प्रजातांत्रिक वातावरण होना आवश्यक है। यह एक सहकारी प्रक्रिया है। ये कुछ बातें आपको लक्षणों के अंतर्गत ध्यान रखनी है, क्रिया अनुसंधान के लक्षण। इसके बाद में बात करते हैं क्रिया अनुसंधान का महत्व। क्रिया अनुसंधान का महत्व प्रतिपादित करने वाला पहला और उल्लेखनीय घटक है हमारे देश की प्रजातांत्रिक शासन प्रणाली। इससे शिक्षा के सार्वजनिकरण का महत्व बढ़ा और शिक्षा को सार्वजनिक बनाने के लिए विद्यालयों का व्यापक स्तर पर संचालन हुआ। क्रिया अनुसंधान वह प्रभावी प्रक्रिया है जिससे विद्यालयों की प्रवृत्तियों में विज्ञान सम्मत सुधार लाना तथा स्थानीय समस्याओं का तात्कालिक समाधान ढूंढना संभव होता है। क्रिया अनुसंधान के माध्यम से बड़ी संख्या में शिक्षकों एवं शिक्षा अधिकारियों को अपनी समस्याएं विज्ञान सम्मत तरीके से हल करने की दृष्टि से अनुसंधान कार्य से जोड़ा जा सकता है। क्रिया अनुसंधान के माध्यम से यह कार्य बड़ी कुशलता से व सरलता से हो सकता है। किसी समस्या को विश्लेषित करने तथा उसका समाधान करने का कार्य वे व्यक्ति ही भलीभांति कर सकते हैं जो स्वयं उस समस्या में जी रहे हों, जिन्हें स्वयं चूही की चुभन महसूस होती हो। यानी कि अगर मान लो मैंने बी एस टी सी पास कर रखी है तभी मैं आपको बता सकता हूँ कि किस तरह के बी एस टी सी के क्वेश्चंस आएंगे। अगर मैंने मान लो बी एस टी सी का सिलेबस उठाकर ही नहीं देखा, मुझे पता ही नहीं है कि क्वेश्चन पेपर किस तरह का आएगा या किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो फिर मैं आपको नहीं बता सकता। पर मैंने बी एस टी सी कर रखी है तो मुझे पता है कि किस तरह के महत्वपूर्ण प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाने वाले हैं, कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, तभी हम इन पर बात कर रहे हैं, तभी हमारे चैनल पर लगातार इनसे रिलेटेड वीडियोज़ आ रहे हैं। इसके बाद में देखिए, क्रियानुसंधान की प्रक्रिया से शिक्षक, पर्यवेक्षक, प्रशासक आदि जो स्वयं समस्या में जीते हैं उनका विज्ञान सम्मत समाधान ढूंढने का प्रयत्न करते हैं। इस तरह से आपको बिंदु ध्यान रखने हैं। इसके बाद में बात करते हैं क्रियानुसंधान की कार्य पद्धति के सोपानों के बारे में। किसी स्थिति, प्रक्रिया और परिवर्तन का तथ्यात्मक प्रमाणों के आधार पर विज्ञान सम्मत विशद अध्ययन अथवा समस्या का समाधान अनुसंधान द्वारा किया जाता है तथा अनुसंधान के संपादन में वैज्ञानिक विधि काम में लाई जाती है। इसके सोपान कुछ निम्न प्रकार हैं। पहला सोपान है समस्या की पहचान करेंगे, दूसरा सोपान है समस्या का विशिष्टीकरण करेंगे, तीसरा सोपान है समस्या के कारणों का विश्लेषण करेंगे और चौथा सोपान है क्रियात्मक प्राकल्पना का निर्माण करेंगे और पांचवा सोपान है क्रियात्मक प्राकल्पना के परीक्षण हेतु कार्य योजना का निर्माण करेंगे। इसके बाद में छठा सोपान है क्रियात्मक प्राकल्पना को स्वीकृत अथवा अस्वीकृत करेंगे कि सही बनी है या नहीं बनी, उसके ऊपर धारणा बनाएंगे। सातवां सोपान है यदि पहले क्रियात्मक प्रकल्पना को अस्वीकृत किया जाता है तो दूसरी क्रियात्मक प्रकल्पना का परीक्षण करेंगे और फिर आठवां सोपान है प्रतिवेदन लेखन करेंगे कि काम सही हुआ या नहीं हुआ, वो सब कुछ। इस तरह से आपको ध्यान रखना है क्रियात्मक अनुसंधान के बारे में। अब हम दोस्तों बात करते हैं निम्न विधियों के बारे में, जिनमें पहली विधि है वैज्ञानिक विधि या वैज्ञानिक दृष्टिकोण। इसमें देखिए, प्राचीन काल में बहुत सी बातें केवल इसलिए मान ली जाती थी कि वे किसी व्यक्ति विशेष अथवा धर्म विशेष द्वारा प्रतिपादित थी, परंतु आज विज्ञान ऐसा समूह है जो उन बातों पर निर्भर करता है जिनका प्रत्यक्ष ज्ञान सभी व्यक्तियों को उनकी आँख, नाक, कान आदि ज्ञानेंद्रियों द्वारा हो सकता है। आज हम किसी की कही सुनी बातों पर विश्वास नहीं करते हैं। आज हमें किसी भी बात को मानने के लिए उसके लिए प्रूफ चाहिए उसके प्रति। यहाँ पर हम दोस्तों बात करते हैं आगे, वैज्ञानिक खोज की नई प्रणाली केवल प्रत्यक्ष तथ्यों पर निर्भर करती है, जिसमें धारणाओं की पुष्टि प्रत्यक्ष तथ्यों से होती है। शिक्षक के इस दृष्टिकोण को वैज्ञानिक दृष्टिकोण कहा जाता है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण के तत्वों की अगर प्रश्न आता है तो इसमें पहला तत्व है जिज्ञासा, दूसरा है अंधविश्वासों से मुक्ति, तीसरा है उदार मनोवृत्ति, चौथा है समस्याओं का क्रमबद्ध अध्ययन, पांचवा है धैर्य, छठा है ईमानदारी और सातवां है सत्य के प्रति आस्था। इस तरह से वैज्ञानिक दृष्टिकोण के तत्व आपको ध्यान रखने हैं। और अब हम डिस्कस करते हैं अगला बिंदु सांख्यिकी। सांख्यिकी में देखिए, आंकड़े के रूप में संख्यात्मक विवरणों के वे तथ्य हैं जिनका विश्लेषण व निर्वचन किया जाता है और सांख्यिकी विज्ञान के रूप में वह विषय है जिसके अंतर्गत किसी अनुसंधान क्षेत्र में संख्यात्मक आंकड़ों का संग्रहण, प्रस्तुतिकरण, विश्लेषण और निर्वचन के सिद्धांतों तथा विषयों का अध्ययन किया जाता है। आंकड़ों का प्रश्न भी महत्वपूर्ण है दोस्तों इस यूनिट में से, पर आता कम ही बार है तो थोड़ा सा आपको हल्का फुल्का उसके बारे में देख लेना है। अगर प्रश्न आ जाता है तो फिर उसमें आपको आंसर करना पड़ेगा। इसके बाद में आगे हम बात करते हैं प्रत्यक्ष विधि के बारे में। प्रत्यक्ष विधि में देखिए, इस विधि का उपयोग सामान्यतः आंकड़ों की संख्या कम होने पर किया जाता है। इसमें प्राप्त आंकड़ों का योग करके उनमें कुल पदों की संख्या का भाग देकर के समांतर माध्य की गणना करते हैं। फॉर्मूला आप स्क्रीन पर देख लीजिए। कैपिटल एम बराबर सिग्मा स्मॉल एम बटा एन, ये फॉर्मूला है और इसका उदाहरण देकर के हम समझते हैं कि प्रश्न अगर आता है तो उसको कैसे सोल्व करना है। प्रश्न है, दस विद्यार्थियों द्वारा सामाजिक विज्ञान में प्राप्त अंक 25, 25, 28, 27, 25, 18, 20, 30, 12 तथा 22 हैं। इस तरह से अलग अलग विद्यार्थियों के अलग अलग अंक प्राप्त हुए हैं। प्राप्त अंकों का समांतर माध्य आपको ज्ञात करना है। समांतर माध्य का प्रश्न आता है तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो 10 विद्यार्थी हैं वो n के बराबर हैं, n मतलब कि 10, n बराबर 10 हो गया और साथ में सिग्मा m का मतलब है कि जो 10 विद्यार्थियों के प्राप्तांक आए हैं उन सबको जोड़ करके एक पर्टिकुलर नंबर वो हो गया सिग्मा स्मॉल एम, और इनको दोनों को भाग देना है, डिवाइड करके आंसर निकाल देना है। इस तरह से सारे अंकों को जोड़ने के बाद में 230 आते हैं और बटा में 10 है ही n का मान, और इस तरह से सोल्व करेंगे तो 23m बराबर यहाँ पर आ जाएगा। तो सामाजिक विज्ञान में प्राप्त अंकों का समांतर माध्य 23 है। इस तरह से इसका उत्तर आपको निकालना है m बराबर सिग्मा m बटे एन फॉर्मूले से समांतर माध्य। आगे हम बात करते हैं समांतर माध्य से जुड़े और महत्वपूर्ण प्रश्नों को। देखिए प्रश्न क्या है, प्रत्यक्ष विधि से आपको क्या देखना है, बारंबारता बंटन सारणी आधारित आंकड़ों के लिए समांतर माध्य की गणना प्रत्यक्ष विधि द्वारा किस प्रकार से की जाती है, प्रश्न आ सकता है। इसमें देखिए, एक असतत श्रेणी में पदों के मूल्यों को उनकी अपनी अपनी बारंबारता से गुणा किया जाता है और प्राप्त गुणनफल को जोड़ दिया जाता है। प्राप्त योग में पदों की संख्या से भाग दिया जाता है। यह संख्या बारंबारता के योग के बराबर होती है।
प्राप्त भागफल समांतर माध्य होता है। इस तरह से शब्दों में हमने बात कर ली। अब हम देखते हैं कि इसको फॉर्मूला के आधार पर किस तरह से किया जाएगा। तो सूत्र क्या है, यदि बारंबारता F one, F two, F three और जितने हमारे पास अंक हैं उनको जोड़ते हुए एफ एन तक अनंत तक जा सकती है, पर कितने हमारे पास अंक है उस हिसाब से करेंगे और आदि क्रमशः चरो M one, M two, M three dot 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 M N तक जाएंगे और आदि के लिए प्रयुक्त किए जाएँ तो फिर एम वन बराबर क्या होगा, M one F one plus M two F two plus M three F three, मतलब कि बारंबारता को और जो चर हैं उनको दोनों को मल्टीप्लाई करके आपस में जोड़ेंगे और भाग दे देंगे एन का, जो कि पदों की संख्या यहाँ पर रहेंगी। इसके बाद में इसका आंसर आ जाएगा एम बराबर सिग्मा एफ बटे एन इंटू में आ जाएगा एम एफ बटे एफ और समांतर माध्य या एम बराबर सिग्मा एम एफ बटे सिग्मा एफ। इस तरह से क्वेश्चन को सोल्व करना है। इसके बाद में अगला प्रश्न आ सकता है, सारणी देकर के प्रश्न पूछ सकता है। प्रश्न क्या है, कक्षा आठ के विद्यार्थियों द्वारा गणित विषय में प्राप्त अंकों को निम्नांकित सारणी में दिया गया है। नीचे सारणी दी गई है और प्राप्त अंकों का आपको समांतर माध्य ज्ञात करना है। प्रश्न में क्या दे रखा है, प्राप्तांक के वर्ग वर्ग दे रखे हैं, अंतराल दे रखा है, जैसे ग्यारह से तेरह के बीच में, उसमें विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, तीन विद्यार्थी हैं, और तेरह से पंद्रह के बीच में चार विद्यार्थी हैं, पंद्रह से सत्रह के बीच में पाँच विद्यार्थी हैं, सत्रह से उन्नीस के बीच में छः विद्यार्थी हैं और उन्नीस से इक्कीस के बीच में पाँच विद्यार्थी हैं और इक्कीस से तेईस के बीच में चार विद्यार्थी हैं, तेईस से पच्चीस के बीच में तीन विद्यार्थी हैं। इस तरह से ये प्रश्न है और हमें इसका समांतर माध्य निकालना है। इसमें आपको क्या करना है, देखिए प्राप्तांक के वर्ग दे रखा है आपको और विद्यार्थियों की संख्या दे रखी है। आपको निकालना है प्राप्तांक वर्ग के मध्य स्थान यानी कि एम निकालना है। अंतराल जो प्राप्तांक का वर्ग दे रखा है उसमें ग्यारह तेरह दे रखा है, ग्यारह तेरह के बीच में बारह है, ये लिखना है आपको। तेरह पंद्रह के बीच में चौदह है। इस तरह से एक सारणी बना लेनी है मध्य स्थान की एम की। और यहाँ पर क्या करना है, अगला आपको सारणी बनानी है, एक प्राप्तांक और विद्यार्थियों की संख्या का गुणनफल करना है, एम एफ हमें निकालना है। एफ क्या है, विद्यार्थियों की संख्या, और एम है जो हमने अंतराल निकाला था वो, तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे तीन को और बारह को मल्टीप्लाई करेंगे छत्तीस, चार को चौदह से करेंगे छप्पन, पाँच को सोलह से करेंगे अस्सी, इस तरह से सारणी कंप्लीट कर देंगे। और जो सिग्मा एम एफ हमारे सामने आया है, एम एफ को जोड़ देंगे, पाँच सौ चालीस आ गया, और बच्चों की संख्या है, विद्यार्थियों की संख्या तीस है, दोनों को भाग करेंगे, भाग करने के बाद में पाँच सौ चालीस बटे तीस होगा और बराबर अट्ठारह हमारा यहाँ पर उत्तर आ जाएगा। इसी तरह से संबंधित एक प्रश्न आप और देख लीजिए, जिसमें कक्षा आठ के विद्यार्थियों द्वारा विज्ञान विषय में प्राप्त अंकों की सारणी दी गई है और प्राप्तांकों का समांतर माध्य ज्ञात करना है। सेम एज it is इसी तरह से आपको सोल्व करना है, जिसमें प्राप्तांकों का वर्ग दे रखा है एक से तीन अंक के बीच में और विद्यार्थियों की संख्या दे रखी है इस अंतराल में तीन, तीन से पाँच के बीच में दो विद्यार्थी हैं, पाँच से सात के बीच में चार विद्यार्थी हैं, सात से नौ के बीच में दो विद्यार्थी हैं, नौ से ग्यारह के बीच में तीन विद्यार्थी हैं
और ग्यारह से तेरह के बीच में एक विद्यार्थी है।
इस तरह से ये हमारा प्रश्न है और हमें समांतर माध्य ज्ञात करना है। इसमें आपको क्या करना होगा, सेम उसी तरह से जिस तरह से हमें अभी प्रश्न सोल्व किया उसी हिसाब से क्या करना होगा, प्राप्तांक वर्ग के मध्य स्थान आपको निकालना है। प्राप्तांक वर्ग क्या है, एक तीन, एक तीन के बीच में दो, तीन से पाँच, पाँच के बीच में चार और पाँच से सात इसके बीच में छः, सात से नौ इसके बीच में आठ, नौ से ग्यारह इसके बीच में दस, ग्यारह से तेरह इसके बीच में बारह। ये हमारा क्या आ गया, एम आ गया, और एम है और एफ क्या है, विद्यार्थियों की संख्या, एम और एफ को मल्टीप्लाई करके निकालेंगे एक सारणी, तो तीन इंटू दो छः, दो इंटू चार आठ, चार इंटू छः चौबीस, दो इंटू आठ सोलह, तीन इंटू दस तीस, एक इंटू बारह बारह। इस तरह से हमारे पास एम एफ आ गया।
अब एम एफ को जोड़ देंगे सारा, 96 आ गया और विद्यार्थियों की संख्या है हमारे पास 15। अब क्या करेंगे, छियानवे बटे पंद्रह करेंगे और 6.4 उत्तर हमारा आ जाएगा। यहाँ पर थोड़ी सी मिसप्रिंट हो रखी है, एन बराबर तीस नहीं है यहाँ पर, 15 आप काउंट कर लेंगे। इस तरह से आपको इस यूनिट में इन महत्वपूर्ण बिंदुओं को याद करते हुए अपनी तैयारी मजबूत करनी है। आई होप आपको ठीक तरीके से सारे बिंदु समझ में आए हैं। फिर भी कोई डाउट रहता है, फिर भी आपकी कोई समस्या रहती है, कमेंट करके जरूर बताइए। चैनल पर नए हैं और आपकी तैयारी में अगर थोड़ी भी मदद इस वीडियो से हो रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के लिए। जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ और इंपॉर्टेंट जानकारियों के साथ। Thank you for watching this video.